सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज इस शब्द की ओर हमारा ध्यान दिलाते हुए हमें समझाते हैं, तू ही तू ही निरंकार करो ते पल पल एनू याद करो, इस अमृत नू रज रज पियो, तन सौखा दिल शाद करो। गुरु दे मुख तो सुन के जिसने नाम हरि दा पाया ए, उस बंदे नू इस दुनिया ते होर ना नजरी आया ए। नाम हरि दा दौलत ओदी रूप जवानी मान रिहा, ऐसे विच ही मौजां माणे नाम नू अंग संग जान रिहा। नाम दा प्याला प्यार दे बुल्ले जो खुशकिस्मत पींदा ए, नाम हरि दा लूनू वसे नाम सहारे जींदा ए। उठदे बहंदे खांदे पींदे नाम ही मुंह ते रहिंदा ए। अवतार गुरु दी शरणी ए पर विरला विरला पैंदा ए। शहंशाह जी हमें शब्द द्वारा समझा रहे हैं कि हम हर समय इस निरंकार का एहसास मन में बना कर रखें। जो हमें ये सतगुरु ने अमृत दिया है, इस अमृत को हम रच रच कर पिएं और हम उठते बैठते खाते पीते हर समय इसका एहसास बनाए रखें और हर समय सतगुरु से यही आशीर्वाद मांगें कि हे सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी ने अपने चरणों से लगाया है इसी तरह अपने चरणों से लगाए रखना। गुरु की शरण मिलनी बड़ी मुश्किल है। गुरु को जो रिझा लेता है वही गुरु की शरण पा सकता है। कहते हैं कि कोई विरला विरला ही सतगुरु की शरण पा सकता है। ऐसे तो कहते हैं कि ब्रह्म ज्ञान लेना बहुत आसान है, लेकिन ब्रह्म ज्ञान लेकर भक्ति के रास्ते पर चलना तलवार की धार से भी ज़्यादा तेज है और सिर के बाल से भी ज़्यादा बारीक है। जो इस रास्ते पर चल पड़ता है सही मायनों में वो सतगुरु को खुश कर लेता है और जब सतगुरु खुश हो जाता है तो अपने चरणों से लगाए रखता है। लेकिन सेवक का क्या कर्तव्य होता है, गुरसिख का क्या कर्तव्य होता है? यही कर्तव्य होता है कि मन वचन कर्म वाणी से वो सतगुरु निरंकार का होकर रहे। सतगुरु निरंकार और साध संगत माँ का आशीर्वाद हमेशा मिलता रहे।
हाँ, संगत जी, एक story के माध्यम से भी दासी आप जी के चरणों में विचार रखना चाहेगी, आप जी परवान करना, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। कहते हैं अवध प्रदेश के राजा कर्ण और उनके पड़ोसी प्रदेश के राजा ध्रुव दोनों बहुत गहरे मित्र थे। राजा ध्रुव एक दिन अपने मित्र कर्ण के महल में बिना अपने आने की खबर दिए ही पहुंच गए। उन्हें अचानक आया देखकर राजा कर्ण बहुत खुश हुए। उन्होंने उनके स्वागत में एक खास दरबार लगाया। जब सभी दरबारी आकर बैठ गए तो राजा कर्ण ने अपने सेवक से हुक्का लेकर आने को कहा, लेकिन जैसे ही हुक्का लेकर सेवक दरबार में पहुंचा, वह सोच में पड़ गया। असल में वह समझ ही नहीं पा रहा था कि पहले वह हुक्का किसके, किस राजा के सामने रखे। राजा कर्ण उसके अन्नदाता हैं और राजा द्रव ध्रुव उनके मेहमान हैं। काफी सोच विचार के बाद सेवक ने हुक्के को अपने ही राजा के सामने रख दिया। राजा कर्ण ने सेवक को चुपके से इशारा किया कि वह हुक्का पहले मेहमान राजा ध्रुव को दे, पर सेवक ने राजा के इशारे को जानबूझकर अनदेखा कर दिया। वह चुपचाप एक जगह जाकर खड़ा हो गया। सेवक की इस हरकत से राजा बहुत नाराज हो गए और तुरंत उससे बोले, तुम्हें जरा भी अकल नहीं है, हमेशा पहले कोई भी चीज मेहमान को ही दी जाती है। इस पर सेवक ने कहा, महाराज, यह धर्म आपको निभाना है, मैं तो आपका सेवक हूँ। मेरा पहला कर्तव्य आपकी सेवा करना और आपके हुक्म को मानना है। राजा के मेहमान की सेवा करना तो आपका कर्तव्य है। राजा ध्रुव यह सुनकर बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने तुरंत कहा, इंसान को सबसे पहले अपना कर्तव्य निभाना चाहिए। उनके ऐसा कहते ही दरबार में मौजूद सभी लोगों ने सेवक की बात से सीख लेकर उसे अपने जीवन में उतारने की कसम खाई, उतारने का प्रण किया। ऐसे ही साध संगत जी, जीवन में अन्य जिम्मेदारियों के बाद हमारा कर्तव्य है, जिम्मेदारियों के बावजूद हमारा कर्तव्य है हम अपने माता पिता के प्रति भी होना चाहिए। जिस तरह हम जीवन में जिम्मेवारियां निभा रहे हैं, जिम्मेदारियां निभाते निभाते हमारा कर्तव्य अपने माता पिता के प्रति भी होना चाहिए, जिसे कुछ लोग अनावश्यक समझकर मुंह मोड़ लेते हैं। ऐसे लोग स्वार्थ के कारण लोभ में इतने अंधे हो जाते हैं कि इतना भूल जाते हैं कि हमें जन्म देने वाले हमारे माता पिता हमारे घर के देवता हैं। एक कहानी याद आती है। एक घर के छत पर एक कौआ आ बैठा। छोटे बच्चे ने पिता से पूछा, पापा यह क्या होता है? पिताजी यह क्या होता है? पिता ने प्यार से बताया, बेटे यह कौआ है। बच्चा बार बार पिताजी से एक ही सवाल पूछता और हर बार पिता जी बड़े प्यार से समझाते और कहते कि बेटे यह कौआ है। समय बीता, जब बेटा बड़ा हुआ और पिता बुजुर्ग हो गए तो घर में कोई मेहमान आया। पिताजी ने बेटे से पूछा, बेटा कौन आया है? बेटे ने जवाब दिया कि मेहमान आए हैं। बुजुर्गी के कारण पिता की यादाश्त कुछ कमजोर हो गई थी, इसलिए पिता ने एक आध बार और पूछ लिया, बेटा कौन आया है? बेटे ने बिगड़ते हुए गुस्से से कहा, आपको तो याद नहीं रहता, लेकिन मुझे क्यों परेशान करते रहते हैं? आप चुपचाप मुंह बंद करके बैठिए ना। बाहरी संतान, किसी ने सच ही कहा है कि जिस बेटे को बचपन में माँ बाप बोलना सिखाते हैं, वही बेटा बुढ़ापे में माँ बाप को चुप रहना सिखाता है। हे पुत्र, बचपन में तू अपनी माँ का बिस्तर गीला करता था, अब बड़ा होकर उनकी आंखें गीली करता है। क्या तुझे अपने क्या तुझे अपने माँ बाप को गीले पर रखने की आदत हो गई है? कर्तव्यों से मुंह मोड़ने वालों के लिए किसी शायर ने क्या खूब कहा है, कुत्ते को घुमाना याद रहा, एक गरीब की रोटी भूल गए, साली का जन्मदिन याद रहा, पर माँ की दवाई भूल गए। धन्य है हमारे सतगुरु जो ऐसे ऐसे इंसान बना रहे हैं जिन्हें यह सब सिखलाने की जरूरत नहीं, क्योंकि इनके शिष्य सजग, चेतन और कर्तव्यनिष्ठ होते हैं। nirankari mission ऐसे इंसान बनाता है जो अपने जीवन के हर पहलू को संतुलित रखते हैं।
सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज को भी आप सभी ने देखा ही है किस तरह वो पूज्य माता जी को और राजमाता जी को अपने साथ बिठाते थे, किस तरह राजमाता जी को बीच में बिठाना, एक तरफ पूज्य माता जी और एक तरफ बाबा जी और बीच में राजमाता जी। इतना सम्मान बाबा जी राजमाता जी को देते थे, अपनी माता को देते थे और हमारी प्रिय राजमाता जी को देते थे। एक बार कहते हैं कि राजमाता जी प्रचार टूर पर बाबा जी के साथ जा रहे थे तो किसी के घर में चरण डालने जाना था, तो कहते हैं कि राजमाता जी जैसे बुजुर्गी में आ गए थे तो धीरे धीरे चलते थे। बाबा जी और पूज्य माता जी जैसे ही गाड़ी से उतरे तो वो जो घर वाले थे जिनके घर में चरण डालने जाना था, वो बाबा जी से कहने लगे आओ। बाबा जी कहते हैं अभी राजमाता जी आ रहे हैं, जब राजमाता जी आएंगे तभी हम इकट्ठे अंदर आएंगे। तो राजमाता जी जब आए तब बाबा जी ने उस घर में एंट्री किया। पहले राजमाता जी को साथ लिया और फिर एंट्री की। राजमाता जी पूज्य माता जी का इतना सम्मान आदर करते थे, कर्म करके दिखाया और हमें भी समझाया कि नारी का सम्मान करना चाहिए, नारी सब कुछ करती है, नारी अगर ना हो तो ये संसार ही ना चले। नारी ही एक बेटे को पैदा करती है, नारी के बिना ये सृष्टि नहीं चल सकती। इसलिए हमें नारी का ही चाहिए, लेकिन अपने बड़े बुजुर्गों का, माता पिता का सम्मान करना चाहिए, जिनकी बदौलत हमें ये हमें हमारी ये पालना होती है। जब हम छोटे होते हैं, जब बचपन में होते हैं, माता ही सबसे पहला गुरु होती है। माता की गोद में आते हैं, भगवान हमें जन्म देते हैं, भगवान को सारा क्रेडिट जाता है, लेकिन जैसे ही संसार में बच्चा आता है तो माँ ही उसकी पालन पोषण करती है, उसको चलना सिखाती है। हिम्मत तो सतगुरु निरंकार दातार माँ को देता है, लेकिन माँ सब कुछ करती है। आप गीले में सोकर बच्चे को सूखे में सुला देती है। इस तरह बच्चों का भी फर्ज बनता है कि जब माता पिता बुजुर्ग हो जाएं तो वो अपने माता पिता का पूरी तरह से ध्यान रखें, उनका आदर सत्कार करें, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई कमी ना दें। इन बातों को हम जीवन में अपनाते चले जाएं और अपना जीवन जो है सतगुरु के चरणों में गुजारते हुए अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें। आज संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.